हेलो गाइज आज हम बनाने वाल हैं आम की खीर इसे पहले कि आम का सिजन चला जाए यह रिस्पी आप लोग जरूर ट्राइए अगर आपको मेरे रिस्पी अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चल को सब्सक्राइब करके मेरा सपोर्ट जरूर करें ताकि मैं आगे भी आप ल हो रहा है इधर हम लोग तीन बड़ा चमच बासमती चावल ले लेंगे आप किसी भी चावल का इस्तमाल कर सकते हैं पर इससे आपका खीर बहुत ज्यादा बनेगा इसे दो के 5-6 मिट के लिए भिंगो के रख देंगे तो दूद में आ चुका है इसे हलका सा चला देते हैं अब गैस का फिल्यम लों कर देंगे अब इसमें चावल डालिएगि तो गाइस चावल डालने सेले इसे अच्छे से तोड़ लेना है तो यह देखे इसे मसल्स कई धरल लेइगे अब जब भी खीर को चलाएना उसे साइट से और तली से खोरोशते वे चलाएं थाकि दूद तली से ना जले खीर को पकते हुए तीजमेंट हो चुका है अब इसमें ड्राइफूर्स एट कर देंगे तो गैस आप अपने पसंद की कोई भी ड्राइफूर्स ले सकते हैं अधी छोड़ी चमच इलाची पाउरो डाल देंगे इसे डालने के बाद खीर को दस से पंदर मिटकले और पका लेंगे तो गैस सारी प्रोसेस में गैस का फ्लेम लोही रखें खीर को पकते हुए टोटल पैतालिजमेंट हो चुका है अब इसमें चीनी डाल देंगे तो गैस चीनी अपने टेस्ट के कोडिंग कम या जादा कर सकते हैं मैं यहां टोटल ची बड़ा चमच चीनी ले रहे हूं है मिला देंगे चीनी को अच्छे से तो गैस चीनी डालने के पाद खीर थोड़ी पतली हो जाती है तो इसे पांच से दस मिट के और पका लेंगे और इसे कं बारी हो चुकी है और नीचे से जल भी सकती है तो खीर बनके हमारा रेडी हो चुका है और इसे बनने में टोटल 55 नट लग चुका है अब गैस का फ्लेम ओफ कर देंगे और खीर को अच्छे से ठंडा कर लेंगे खीर हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है यह देखिए यह तीन दिनों तक इस्तिमाल कर सकते हैं तो यह देखिए खीर बनके हमारा रेडी हो चुका है और आप इसे ठंडा ठंडा सर्फ करें यह बहुत ही ज्यादा यमी बनता है सर्फ करने से पहले इसके पथवासा ड्राइफुट्स और आम से कानिस कर देंगे उमीद है कि आपको में रेस्पी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए आए तो इसे सब्सक्राइब करके ही जाए तो चलिए मिलते हैं आप से एक नए रेसिपी के साथ तब देक लिए बाग बाई